Hey everyone, welcome back to Career-in-Action, लगन आपकी एडवाइस हमारी। This is Shilpa Saroj and आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखो, आज के इस वीडियो में क्या मैं बताने वाली हूँ, तो जैसे कि इसके पहले मैंने वीडियो बनाया था तो उसमें बताया था आपको कि स्किल टेस्ट में, स्किल टेस्ट यानी कि आपका जो सेकंड टेस्ट होगा उसमें क्या करना है, क्या रणनीति रहेगी, क्या चीज़ें आपको ध्यान में रख के जाना है, है ना, कैसे हो सकता है। तो अभी जो है हाल ही में अभी देख पा रहे हो कि अभी थ्री पोस्ट, ठीक है, तीन पोस्ट का जो है अभी आपका कॉल लेटर आ गया है। कॉल लेटर इन सेंस कि आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया गया है, वो नोटिस जारी हो गया है। उसको हम देखेंगे कैसे, तो मैं उसको बता दूं आपको करना क्या है। पहले देख लेते हैं उसको हम फटाफट। ओके, सो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये गूगल है, राइट। गूगल ओपन कर लीजिए आप। गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च करना है क्या, बता रही हूँ मैं। यहाँ पे आप सर्च करोगे N T P C, N T P C N M L, ठीक है, एंटर करोगे। एंटर करने के बाद जो आपको सेकंड लिंक आ रहा है ना, उस पर क्लिक करना है आपको। जैसे आप क्लिक करते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे देखो क्या लिख के आ रहा है। रुक जाइए, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं इसको। हाँ जी, ओके। तो आप देखो यहाँ पे लिख रहा है click here to view result, view list of short list candidates for second stage skill test for the post of mining sirdar, junior mine surveyor, vocational training instructor, ठीक है। यानी कि सिर्फ तीन पोस्ट का भी आया है, जिसमें वैकेंसी बहुत ज़्यादा कम थी, पोस्ट कम थी, उसी का आया है। तो देख लेते हैं, click here to download a call letter for, अच्छा तो डाउनलोड करते हैं इसको, क्लिक करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो short list candidate second list के लिए माइनिंग सरदार जूनियर ओवरमैन, तो यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ M S, junior mine surveyor और वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर। जैसे कि हमें पता है कि माइंस, अगर माइनिंग सरदार की अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए तीन ही पोस्ट था, जो कि माइनिंग सरदार के लिए तीन ही पोस्ट था, वो भी एसटी के लिए था, बाकी सब के लिए कोई सीट नहीं था, राइट। तो जूनियर माइन सर्वेयर की जब बात करते हैं, जूनियर माइन सर्वेयर के लिए कितना था, तीन था, वो भी अनरिजर्व से, बाकी कैंडिडेट्स के लिए नहीं था, मतलब कि कैटेगरी वाइज के लिए था ही नहीं। और वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की जब हम बात करते हैं तो इसके लिए कितना था, आठ सीट थे, वो भी अनरिजर्व के लिए, नो कैटेगरी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या था कि one is to five ratio पे बुलाएगा, तो अगर one is to five ratio बुला रहा है तो वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर यानी कि एट फाइव जो फोर्टी, तो फोर्टी बच्चों को बुलाए सेकंड स्किल टेस्ट के लिए। और ये जो आप देख पा रहे हो ये जूनियर माइन सर्वेयर, तो इसके लिए थ्री है, तो इसके लिए कितना बुलाएगा, पंद्रह बुलाएगा, और इसके लिए भी पंद्रह बुलाएगा। इस हिसाब से जो है इनका सेकेंड राउंड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, हो सकता है कि बच्चे कम ही यहाँ पे अप्लाई किए हों, इसलिए यहाँ पे माइनिंग सरदार आप देख पा रहे हो सिर्फ छः, ठीक है, छः ही बुला रहा है, पंद्रह में से छः ही बुला रहा है। तो देखो, और जूनियर माइन सर्वेयर की जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जूनियर माइन सर्वेयर, तो पंद्रह, देखो पंद्रह बुला रहा है यहाँ पे, पंद्रह बुला रहा है सर्वेयर में, ठीक है। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर यहाँ पे देखो, यहाँ पे वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर यानी कि फोर्टी बच्चे, फोर्टी बच्चे को बुलाना था वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर के, लेकिन कितना बुला रहा है, छः ही बुला रहा है। तो इस हिसाब से है, जिस हिसाब से मतलब रेशियो होगा बच्चों का, अगर बहुत कम फॉर्म भरे होंगे, बहुत कम लोग एग्ज़ाम दिए होंगे, तो मे बी ये हो सकता है।
मैंने आपको उसी समय बताया था कि कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी लोग बुला सकते हैं, तो ज़्यादा तो नहीं होगा लेकिन कम ही होगा। तो आप यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे जो कट ऑफ है वो कितना गया है, राइट। तो माइनिंग सरदार के लिए देख पा रहे हो आप, एस टी के लिए कट ऑफ गया सेवेंटी फाइव, समझ पा रहे हो, सेवेंटी फाइव टू फोर्टी में। और जूनियर माइन सर्वे के लिए गया है एक सौ बीस, ठीक है, यानी कि माइनिंग सरदार का पेपर जो है वो हार्ड था। अगर सेवेंटी फाइव आ रहा है कट ऑफ तो इसका मतलब कि पेपर हार्ड रखा गया था। जूनियर माइन सर्वे आप देख पा रहे हो वन ट्वेंटी रखा गया है और वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर का नाइन्टी एट आया है, ठीक है। तो इन कंपैरिजन टू ओवरमैन की जब हम बात कर रहे हैं तो आप समझ पा रहे हो मतलब कहाँ वन नाइन्टी प्लस बात कर रही थी मैं और कहाँ यहाँ पे आप देख पा रहे हो, मतलब कोई आसपास ही नहीं है उसके कुछ। तो ये सब पेपर जो है काफ़ी हार्ड मुझे लगता है ये आया है। तो मुझे फिर इस हिसाब से तो लगता है कि माइनिंग ओवरमैन का पेपर ईजी था, इसलिए वन नाइन्टी प्लस चला गया, बाकी in comparison to other post. तो ये है, आप अपना अपना देख लो किनका किनका सिलेक्शन हुआ है। टेलीग्राम पे ज़रूर बताइएगा कि आपका सेकंड राउंड में हो गया है सिलेक्शन, तो ज़रूर बताइएगा ये चीज़। तो आज के वीडियो में यही बताना था, बाकी थोड़ा सा पेशेंस रखिए, बाकी जो पोस्ट है उनका भी जल्दी ही जल्दी आ जाएगा, ओवरमैन का बहुत जल्दी आ जाएगा, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। ये जैसे आ जाता है उसके बाद फिर मस्त बढ़िया अपना लग जाइए उसमें सेकंड SKILL TEST के लिए। और जहाँ तक मुझे लगता है हो ही जाना चाहिए, ये देख लो। और जिसमें अगर आपका होता है, जिन जिन बच्चे का हो गया है उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, और आप अपने SKILL TEST के लिए प्रिपेयर करिए और बहुत ही काम और बहुत ही टेंशन फ्री होके जाना है, ठीक है ना, पैनिक नहीं होना है। जैसे मैंने आपको अर्लियर वीडियो में भी बताया था, तो थोड़ा सा मेरी बात को ध्यान में रखते हुए फिर जाइएगा आप, ओके। तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। इसी तरीके से हम दूसरा वीडियो लेके आएंगे जिसमें अगर कट ऑफ आता है माइनिंग ओवरमैन का, जल्दी जल्दी रिलीज़ होता है तो उसको हम लेके आएंगे, ओके। तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching, see you at the next class.